आरएलडी पार्टी के नेता जयंत चौधरी ने आज बागपत पहुंचकर गांव शक्ति की रैली का आयोजन किया। यह रैली लोकसभा चुनाव के लिए शंखनाद माना जा रहा है। उन्होंने रैली में ऐलान कर दिया कि वह अपने स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की कर्मभूमि बागपत से इस बार लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। साथ ही उन्होंने अपने पिता अजीत सिंह की सीट के बारे में भी हैरान कर दिया कि वह मुजफ्फरपुर से चुनाव लड़ेंगे।
देखिए, आज पहले तो हमने शहीदों को अपनी जो है श्रद्धांजलि अर्पित की और बागपत क्षेत्र की पूरे देश में पहचान है। हम चाहते हैं कि वो पहचान मजबूत हो, बुलंद हो।
शहीदों के लिए आपने इससे पहले आपने एक बार रैली कैंसिल भी कर दी थी।
यही कार्यक्रम था, वो उचित नहीं होता। हम लोग क्या बोलते हैं, आज भी बल्कि वातावरण वही है, लोग अभी भी उस माहौल में हैं और रहेंगे।
तो जो महागठबंधन कैराना में हुआ है वो क्या बागपत में होगा?
देखिए, सिर्फ बागपत नहीं, पूरे यूपी में हमारे प्रयास रहेंगे। चौधरी अजीत सिंह जी ने ऑलरेडी घोषित कर चुके हैं और निर्देशित भी किया है पार्टी के सब कार्यकर्ताओं को कि अलायंस के पक्ष में काम करेंगे। हम पूरी 80 की 80 सीट लड़ रहे हैं।
ऐसा पहली बार हो रहा है जो आपके पिताजी मुजफ्फरनगर से लड़ रहे हैं और आप यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो क्या रीज़न है?
देखिए, परिवर्तन है, लेकिन मुजफ्फरनगर भी चौधरी साहब की कर्मभूमि रही है और वहाँ के लोगों को ये महसूस हो रहा था कि दंगे के बाद जिस तरह से वहाँ एक भाईचारा प्रभावित हुआ था, उससे उससे अब लोग जो है ऊब चुके हैं।
तो मेरा सब तो मेरा एक सबसे बड़ा सवाल है, क्या महागठबंधन में मायावती चुनाव की रैली करेंगी बागपत में क्या?
देखिए, एक चीज़ होती है चुनाव लड़ना, उसका एक पहलू है प्रचार। प्रचार कैसे होगा, उसका क्या रूप होगा, स्वरूप होगा, ये तो बैठ के तय करेंगे।
इस जो आपने आगाज किया लोकसभा के लिए, इसमें ना कोई सपा का नेता ना बसपा का नेता, ऐसा क्यों सर?
क्योंकि अभी सार्वजनिक रूप से औपचारिक घोषणा नहीं हुई है। कार्यकर्ता उनके आए थे, उनसे संपर्क भी साधा गया था, वो आए भी हैं।